वेडिंग्स में डेकोरेशन उतनी जरूरी होती है जितना की दुलहन का मेकप और जल्री, पहाडी धाम में मदरा और ब्राद में बैंड बाजा वरना पता कैसे लगेगा किसी की शादी है या किसी का बर्डे सेलिबिरेशन अरे कहना क्या चाहते हो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक बढ़िया इजी टू मेक मेंधी डेकोरेशन यूजली पहाडी वेडिंग्स में इन चीजों में इतना ध्यान नहीं दिया जाता सब कुछ टेंट वालों के भरोसे ही छोड़ दिया जाता है जो पिछले 20 सालों से वही करते आ रहे हैं जो उन्होंने हमारी मम्मी पापा की शादी में डेकोरेशन की थी पर अगर आप भी अपनी शादी में कुछ अलग सा करना चाहते हैं तो ये वीडियो आ एंड तक जरूर देखना ये डेकोरेशन मैंने एक हमीरपुर की शादी में देखा था और ये ब्रैंड ने खुद कहके टेंट वालों से बनवाया था अब जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है ये बिल्कुल सिंपल डेकोरेशन है जो आप टेंट वालों को बोलके असानी से बनवा सकते हैं इसमें सिंपल फूल की लडियां लगाए गई हैं पचास से साथ लडियों में बहुत ही अच्छी डेकोरेशन हो सकती है ये गुबारे ऑनलाइन मिल जाते हैं और काफी अच्छी लुक देते हैं इस डेकोरेशन को अगर हम कॉस्ट वाइस देखें तो ये पचास लडियां अगर बीस रपे के हिसाब से हजार रपे बनते हैं और ये गुबारे आपको अराउंड 400-500 रुपे के ऑनलाइन बड़े असानी से अच्छी क्वाल्टी के मिल जाएंगे तो इस टोटल डेकोरेशन की कॉस्ट हुई 15 रुपे तो अगर अपनी शादी को आप कुछ स्पेशल कुछ अलग करना चाहते हैं तो ये एक छोटा सा आइडिया मेरी SDR Labs की तरफ से ठेंक यू और आप देख सकते हैं फोटोज भी कितनी अच्छी उभर के आती हैं इस डेकोरेशन के साथ खत्म बाई बाई टाटा गुड़ बाई गया झाल झाल झाल